दोस्तो आज में बात करूँगा आपसे पानी हमें किस तरह से पीना चाहिए दोस्तो क्या आप जानते हैं कि पानी पीने का सही तरीका क्या है हमें ये तो पता है कि पानी पीना हमारे लिए कितना जादा जरूरी है लेकिन क्या आप चानते हैं कि हमें पानी किस तरह से पीना चाहिए आपने अक्सर देखा होगा कि ज़्यादा तर लोग पानी खड़े ओकर पीते हैं जिससे हमारे शरीर पर कई दुश्परिणाम पढ़ते हैं आईए जानते हैं कि खड़े ओकर पानी पीने से हमें क्या-क्या नुक्सान हो सकते हैं दोस्तों अगर आप खड़े ओकर पानी पीते हैं तो हो सकती है आपको मुतराश्य और गुर्दे की विमारी हमारे गुर्दे का काम होता है शरीर से गंदे पधारतों को छान कर बाहर निकालना जितना अधिक आप पानी पीते जाते हैं उतने ही अच्छे से गुर्दे हमारे काम करते हैं दोस्तों गुर्दे को गंदगी भाहर करने में आसानी होती है लेकिन जब आप खड़े ओकर पानी पीते हैं तब पानी तेजी से गुर्दे से होते हुए बिना अधिक छने मुतराश्य में चला जाता है और मुतराश्य या रख्त में गंदगी खटी हो जाती है जिससे मुतराश्य गुर्दे और दिल की विमारी होने का खतरा बढ़ जाता है दोस्तों खड़े ओकर पानी पीने से हो सकती है कठिया बाय की विमारी जैसे कि मैंने अभी अभी आपको बता है कि खड़े ओकर पानी पीने से उसका सही उपयोग नहीं हो पाता है और वो जल्दी से मुतराशे में चला जाता है जिससे सरीर में जहाँ जहाँ भी पानी की जूर्ट होती है वो वहाँ वहाँ तक नहीं पहुंच पाता है और शरीर के अन्य तरलपदार्थों का संतुरन बिगड जाता है जिससे हमारे जोडो में आवश्यक तरलपदार्थ की कमी हो जाती है और जोडो में दरदोर गठिया जैसी बिमारी हो जाती है दोस्तो तो दोस्तो पानी हमेशा बैठ कर पिना चाहिए खड़े ओकर पानी पिने का कोई फायता नहीं है खड़े ओकर पानी पिने से आप हमेशा बिमारीयों को दावत देते हैं आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट बुक्स में जुरूर लिखें अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू